अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। तो आज हम ज़बरदस्त सी टेस्टी सी fish mandi बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही यूनिक, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी होती है ये fish से। Fish mandi के साथ साथ हम mandi की चटनी भी बनाकर तैयार करेंगे, टमाटर और लहसुन वाली। इसके साथ हम मायोनीज़ भी सर्व करने वाले हैं। बहुत ही स्पेशल, बहुत ही ज़बरदस्त सी पार्टी रेसिपी होती है ये। चिकन से बहुत मज़ेदार और एकदम खिले खिले से होटल स्टाइल चावल बनाकर तैयार करेंगे हम। बहुत ही इजी और सिंपल वे में कम से कम इंग्रेडिएंट्स के साथ हम होटल या रेस्टोरेंट में सर्व की जाने वाली स्पेशल fish mandi और उसके साथ साथ mandi की चटनी भी बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपको कभी भी मेहमानों के लिए स्पेशल कुछ प्रिपेयर करना हो fish से तो आप इस mandi को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम mandi के लिए मसाला प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए हम एक पैन ले लेंगे जिसमें दो चम्मच भर के हम साबुत धनिया, डेढ़ चम्मच हम इसमें ज़ीरा ले लेंगे, डेढ़ चम्मच हम इसमें सौंफ ले लेंगे और इसी तरह हम डेढ़ चम्मच इसमें शाहजीरा ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि एक बिरयानी फ्लावर ले लेंगे, दो से तीन इंच के करीब हम दालचीनी ले लेंगे, सूखा हुआ नींबू ले लेंगे, आधा आधा हम चावल में यूज़ करने वाले हैं, आधा हम जावित्री ले लेंगे, इसमें चार से पाँच हरी इलायची ले लेंगे और चार से पाँच हम इसमें लौंग ले लेंगे। अब हम एक तेज़पत्ते को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, वो ले लेंगे। अब हम डेढ़ ही चम्मच इसमें साबुत काली मिर्च ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें दो छोटे छोटे जायफल के टुकड़े ले लेंगे। अब इन तमाम स्पाइसेस को, खड़े मसालों को अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम करते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए और अच्छी सी इसमें खुशबू आना स्टार्ट हो जाए। कंटिन्यू मिक्स करते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे हम। तो लीजिए, इन तमाम मसालों को मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए करीब तीन मिनट हो चुके हैं। अच्छी तरह से इसमें एक फ्लेवर, एक स्मेल आना स्टार्ट हो चुकी है। अच्छी तरह से ये भुनकर इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। इस पॉइंट पर हम इसको एक बॉल में निकाल लेंगे और अच्छी तरह से इसको ठंडा करने के बाद एक ब्लेंडिंग जार में डालकर अच्छी तरह से इसको एक पाउडर फॉर्म में बना लेंगे। तो लीजिए, ज़बरदस्त सा हमारा mandi का मसाला बनकर रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इस मसाले को करीब ये चार से पाँच चम्मच के करीब हमारा मसल मसाला बनकर प्रिपेयर हुआ है। इसको हम आधा आधा डिवाइड कर लेंगे। चूँकि आधा हम fish के पीसेस को लगाकर fish फ्राई करेंगे और आधा हम mandi के चावल बनाने के लिए यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए, आधा हमने एक बाउल में निकाल लिया है। देखिए, इस तरह से निकाल लेंगे हम। आधा हम fish को लगाने के लिए यूज़ करने वाले हैं और आधा हम चावल के लिए साइड में रख लेंगे।
fish को लगाने के लिए जो आधा mandi का मसाला हमने लिया है उसमें चंद मसाले और ऐड करेंगे। आधी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर ले लेंगे। दो चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। टेस्ट के हिसाब से हम नमक ऐड करेंगे। मैंने एक चम्मच नमक का यूज़ किया है। एक चम्मच ही हम इसमें अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे। एक चम्मच भर के हम इसमें ऑयल डालेंगे, कुकिंग ऑयल। अब हम दो से तीन चम्मच चाय के चम्मच के करीब इसमें पानी ऐड करेंगे। अब इन तमाम स्पाइसेस को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। ऑयल और पानी ऐड करने का मतलब ये है कि अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाए तमाम मसाले इसके अंदर। ऑयल ऐड करने से fish को अच्छी तरह से ये कोट हो जाएगा। पानी हम इसको हल्का सा गीला करने के लिए कर रहे हैं ताकि तमाम मसाले आपस में मिल जाएं और fish को भी अच्छी तरह से हम कोट कर सकें, मैरिनेट कर सकें। तो लीजिए, अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है, मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इस मसाले को fish के ऊपर से अप्लाई करेंगे। तमाम fish के पीसेस को हम सारा मसाला लगा देंगे। चूँकि हमने हिसाब से बराबर ही लिया है, fish के हिसाब से एक किलो fish है ये, ये मरल fish है। fish के पीसेस को हमने इवनली एक इंच के बराबर टुकड़ा मोटाई के हिसाब से कट कर कर उसके पीसेस ले लिए हैं। देखिए इस तरह से। ऐसा तो mandi प्रिपेयर करने के लिए, fish से mandi बनाने के लिए बोनलेस fish का यूज़ किया जाता है। अगर हम बोन के साथ भी यूज़ करना है तो हम उसके सेंटर वाले पार्ट को ही यूज़ करेंगे, उसका अदर पार्ट्स को हम यूज़ नहीं करेंगे। तो लीजिए, सारे fish के पीसेस को हमने मसाला अच्छी तरह से लगा लिया है, अच्छी तरह से कोट कर लिया है। अब हम उसको 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। तब तक हम क्या करेंगे कि mandi के चावल भिगो कर रेडी कर लेंगे। इसमें हमने 750 ग्राम्स चावल का यूज़ किया है। अच्छी तरह से दो से तीन पानी में धो लिया है। अब हम उसको सोक करके रखेंगे 15 से 20 मिनट के लिए कम से कम। तो लीजिए, हमें fish को मैरिनेट करके रखे हुए करीब 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम उसको फ्राई करेंगे। पैन में हम ऑयल डालेंगे चार से पाँच चम्मच के करीब। अब हम अच्छी तरह से ऑयल को गर्म करने के बाद उसमें fish के pieces one by one add करते जाएंगे। गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम करते हुए उसको अलट पलट करके दो से तीन मरतबा पलटाते हुए हर दो से तीन मिनट बाद हम उसको पलटाते जाएंगे। अच्छी तरह से उसका सुनहरी कलर आने तक हम fish को फ्राई कर लेंगे। देखिए दो मिनट हो चुके हैं। एक बार हम उसको fish को पलट लेंगे। गैस के फ्लेम को हमने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पर ही हम fish को फ्राई करने वाले हैं। देखिए इस तरह से सारे पीसेस को एक मरतबा पलट लिया है। अब हम मीडियम फ्लेम पर और दो से तीन मिनट के लिए इस साइड पर रख लेंगे। तो लीजिए और दो मिनट हो चुके हैं, एक बार फिर से पलट लेंगे हम। अब हम क्या करेंगे कि गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे। चूँकि हमने चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई कर लिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई कर सकते हैं। मैंने मीडियम फ्लेम पर फ्राई किया है। आप अपने फ्लेम के हिसाब से सेट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर करना है या फिर लो फ्लेम पर करना है। चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करने के बाद अब हम एक मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे ताकि हल्का सा इस पर क्रिस्पीनेस आ जाए, अच्छी तरह से ये पक जाए। एक मिनट बाद हमने गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दिया है।
एक बार और पलट लेंगे हम फ़िश के पीसेस को। देखिए ऐसी तरह से हमारे फ़िश के पीसेस फ्राई हो चुके हैं और हल्का सा इस पर क्रिस्पीनेस भी आना स्टार्ट हो चुका है। इस पॉइंट तक हमें फ़िश के पीसेस को फ्राई करना था। अब हम रेडी है हमारे पीसेस निकाल लेंगे एक प्लेट में। देखिए इस तरह से सारे पीसेस को वन बाय वन निकाल लेंगे। सारे पीसेस को निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसको इसी प्रोसेस से हम सारे जो भी मैरिनेट करके फ़िश के पीसेस हैं बकिया वो पीसेस को भी हम फ्राई कर लेंगे। एक बार में हम जितने पैन में आ सके उतने पीसेस को सेट करने वाले हैं। तो लीजिए हमारा सेकेंड बैच भी अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इसके लिए भी हमें छः से सात मिनट लगे हैं लो टू मीडियम करके फ्राई करते हुए। अब इन पीसेस को भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लीजिए अच्छी तरह से हमने फ़िश के पीसेस को फ्राई कर लिया है। अब हम इन पीसेस को एक साइड में रखेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सा सुनहरी सा कलर आ चुका है। mandi मसाले के साथ हमने अच्छी तरह से उसको फ्राई कर लिया है। अब हम mandi का चावल बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए एक भगोना यानी कि पतीला ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे कि इसमें हाफ़ कप ऑयल डालेंगे। ऑयल के अच्छी तरह से गर्म होने के बाद हम इसमें एक चम्मच भर के हम इसमें यानी कि 50 ग्राम्स के करीब किशमिश ऐड करेंगे। किशमिश को अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। एक मिनट में ही ये फूल जाएगी। देखिए इस तरह से, इस तरह से फूलने के बाद अब हम उसको एक बाउल में निकाल कर साइड में रख लेंगे, जिसको हम गार्निशिंग के टाइम पर ऐड करने वाले हैं। देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है ये। अब हम क्या करेंगे कि इसमें चंद खड़े मसाले ऐड करेंगे। तीन से चार हरी इलायची ऐड करेंगे, एक बिरयानी फ्लावर डालेंगे, चार लौंग डालेंगे हम इसमें, आधा इसमें सूखा नींबू ऐड करेंगे, दो से तीन इंच के करीब दालचीनी ऐड करेंगे, एक चम्मच हम इसमें काली मिर्च के दाने ऐड करेंगे। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, दो मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। दो मिनट बाद हम क्या करेंगे कि एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप कर कर इसमें ऐड कर देंगे। हल्का सा कलर चेंज होने के तक हम इसको अच्छी तरह से इसमें भून लेंगे मसालों के साथ। हम क्या करेंगे कि दो हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़े कट कर कर इसमें ऐड कर देंगे। हरी मिर्च अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं कि बच्चों के ये मुंह में आती है, मिर्च लगती है बच्चों को, इस वजह से अगर चाहे तो टोटली ऑप्शनल है हरी मिर्च, अगर चाहे तो ऐड करें वरना स्किप कर सकते हैं। मैंने अपने टेस्ट के लिए इसमें ऐड की है। दो मिनट बाद हम क्या करेंगे कि इसमें एक चम्मच भर के अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन को हम और एक मिनट के लिए प्याज में अच्छी तरह से भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए और प्याज भी हमारे अच्छी तरह से भुन जाए। जब अच्छी तरह से प्याज और अदरक लहसुन भुन जाए तब हम इसमें जो मसाला, mandi मसाला निकाल कर साइड में रखा था वो ऐड कर देंगे। करीब दो चम्मच के बराबर है ये, उसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे चावल के लिए। मैंने 750 ग्राम्स चावल के लिए डेढ़ चम्मच नमक ऐड किया है।
अच्छी तरह से मसालों को भी भून लेंगे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि इसका कच्चापन चला जाए। एक मिनट बाद अच्छे तरह से मसाला भुनने के बाद हम क्या करेंगे कि पानी ऐड करेंगे चावल के हिसाब से। 750 ग्राम्स चावल के हिसाब से मैंने, यानी कि दो ग्लास चावल के लिए मैंने तीन ग्लास पानी ऐड किया है इसमें। हमारे चावल अच्छी तरह से 20 मिनट तक भीगने रख चुके हैं, इस वजह से ज़्यादा पानी नहीं लगेगा। अब हम उसको अच्छी तरह से एक भाप आने तक के लिए रख देंगे। तो लीजिए पाँच मिनट बाद इसमें अच्छी तरह से भाप आना स्टार्ट हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें जो हमने चावल भिगो कर रखे थे वो चावल ऐड कर देंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे एक मरतबा। अब हम पानी के सूखने तक इसको अच्छी तरह से पकाना है। और हाँ, टेस्ट के इसको इन्हेंस करने के लिए हम इसमें एक चम्मच भर के नींबू ऐड करेंगे, नींबू का जूस, जिससे कि हमारे mandi के चावल का टेस्ट और इन्हेंस होता है और बढ़ता है। हाई फ्लेम पर हम उसको पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे जब तक कि हमारे चावल का पानी सूख ना जाए। तो लीजिए करीब चार मिनट हो चुके हैं, तकरीबन पानी हमारा चावल का सूख चुका है। चावल को चेक कर लेंगे एक मरतबा। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद उसको सेट करके रख देंगे और एक मिनट के लिए। क्या करेंगे कि परफेक्ट एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल कलर लाने के लिए चावल का इसमें येलो कलर ऐड करेंगे। दो चम्मच के करीब हम इसमें ऐड करने वाले हैं। होटल या रेस्टोरेंट में सर्व करते वक्त mandi का चावल येलो येलोइश कलर में, ऑरेंज कलर में होता है। इस हिसाब से हमने इसमें येलो कलर ऐड किया है, जिससे कि परफेक्टली mandi का कलर आ जाएगा हमारे चावल का। कलर एकदम टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो ऐड करें, वरना स्किप कर सकते हैं। चूँकि मैं होटल स्टाइल में, रेस्टोरेंट स्टाइल में mandi बनाना बता रही हूँ, इस हिसाब से मैंने कलर ऐड किया है। अब हम उसको दम होने के लिए रख देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। तो लीजिए चार मिनट बाद अच्छी तरह से दम हो चुका है। अब हम mandi के चावल को स्टीम देने के लिए एक कटोरी रख लेंगे ताकि हम इसको अच्छी तरह से कोयले से यानी कि चारकोल से स्टीम दे सके। अच्छी तरह से फ्लेवर आएगा, स्मोकी फ्लेवर आएगा। इसके साथ ही साथ हम क्या करेंगे कि जो हमने किशमिश फ्राई करके रखी थी उसको ऊपर से डाल देंगे। देखिए इस तरह से किशमिश डालने के बाद हम क्या करेंगे कि अच्छी तरह से इसमें कोयले को इस अंगार बनाकर इस पर डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें ऑयल या घी डाल देंगे ऊपर से। अच्छी तरह से भाप आ रही है, इसको कवर करके रख देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। गैस के फ्लेम को हमने ऑफ़ कर लिया है। देखिए ज़बरदस्त सा स्मोकी फ्लेवर आ चुका है। हमने फ़िश नहीं रखी थी, सिर्फ हमने चावल को स्मोक दिया है, स्मोकी फ्लेवर दिया है। अब हम इसमें fish ऐड करेंगे, fish के पीसेस को। जो स्मोकी फ्लेवर है वो अभी बाकी रहेगा। हम क्या करेंगे कि fish के पीसेस को ऐड करने के बाद उसको कवर करके और 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। गैस के फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है, चूँकि हमारे चावल अच्छी तरह से दम हो चुके हैं। बस स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए उसको कवर करके रखा है। अब हम mandi की चटनी बनाकर तैयार करेंगे टमाटर से, लहसुन से। तो हम एक ब्लेंडिंग जार ले लेंगे जिसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को अच्छी तरह से चॉप कर लिया है, उसको हम ब्लेंडिंग जार में ऐड कर देंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग दो से तीन हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। टेस्ट के लिए मैंने नमक ऐड किया है। अब हम क्या करेंगे कि पाँच से छः इसमें लहसुन की कलियां ऐड करेंगे और एक मुट्ठी के करीब हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। अब हम इसके टेस्ट को इन्हांस करने के लिए एक चम्मच के करीब हम इसमें नींबू का जूस ऐड करेंगे, आधे नींबू के बराबर है। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे, पीस लेंगे। दरदरे सी हमारी टमाटर की mandi वाली चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी लगती है ये mandi के साथ। अब हम इसमें गार्लिक मायोनीज भी सर्व करेंगे। रेस्टोरेंट्स या होटल्स में fish mandi के साथ हमें टमाटर और लहसुन की चटनी सर्व की जाती है और गार्लिक मायोनीज सर्व किया जाता है। हमने सारी चीज़ें बनाकर प्रिपेयर कर ली हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सी प्लेटिंग कर कर तैयार करेंगे। फ्राई की हुई किशमिश इसके ऊपर से ऐड कर देंगे। बहुत ही स्मोकी सा, बहुत ही टेस्टी सा फ्लेवर आ रहा है। बहुत ही यमी और टेस्टी fish mandi हमने घर पर बनाकर तैयार कर ली है। सिर्फ एक घंटे के अंदर अंदर हमारी ज़बरदस्त सी fish mandi बनकर रेडी हो चुकी है, जिसको हमने एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में सर्व करने की कोशिश की है, mandi की चटनी के साथ, मायोनीज़ के साथ। अब हम इजीली मेहमानों को घर पर ही restaurant style, hotel style fish mandi बनाकर खिला सकते हैं। घर वालों को स्पेशल ओकेशंस पे बनाकर सर्व कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप मेरे वीडियोस को LIKE करें, SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलें। मिलते हैं अगली ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।